महाभारत हर तरह के लोगों को दर्शाता है हर तरह का चरित्र जो इस धर्ती पर हो सकता है वो उसमें है रावण सीधा राक्षस ताल गया और इस युवास्त्री को देखा उसने सोचा कि वही पारवती है वो उसे लेकर घर चला गया भगवान जो भी है अगर वो कहते हैं मैं लोगों की जिम्मेदारी लेता हूँ उन लोगों की नहीं तो उन्हें बरखास्त कर दिया जाएगा या नहीं आपसे मेरा प्रश्ण ये है कि महाभारत में हम अंबा को देखते हैं वो भीश्मे से बदला लेने के लिए बहुत त्रिड है और वो शिव के पास जाती है और शिव वास्तव में उन्हें ये वरदान दे देते हैं तो कोई अपना पूरा जीवन सिर्फ किसी से बदला लेने के एक मात्र मकसद से क्यों बिताना चाहेगा और इससे उन पर क्या असर पड़ेगा धन्यवाद चाहे हमें ये अच्छा लगे या नहीं दुनिया में ऐसे लोग हैं है ना हा या ना वे है या नहीं ऐसे लोग हैं तो महाभारत हर तरह के लोगों को दर्शाता है हर तरह का चरित्र जो इस धर्ती पर हो सकता है वो उन में से है उसमें एक लाख से अधिक चरित्र हैं जिसम उनमें बहुत अच्छे, बहुत बुरे, बीच वाले सभी को दर्शाया गया है, तो वो उनमें से एक है, किसी के साथ बहुत बुरा हुआ, किसी के साथ दुर्व्यवहार हुआ, और वो इनसान भूलने को तयार नहीं है, कुछ लोगों को ठेस लगती है, कुछ क्रोध और बदले से भर जाते हैं, जो निर्भर करता है, उनके अपने स्वभाव और साथ ही उस्थिती पर जिसमें हम हैं, तो वो एक राजसी महौल में है, यहां बदले को सम्मान से देखा जाता है, बदले को प्रतिशोध नहीं माना जाता, बदले को गुण माना जाता है, जब कोई किसी राजा या रानी को चोट पहुँचाता है, तो उन्हें जाकर उन्हें खत्म कर देना चाहिए, जब तक आप उन्हें खत्म नहीं करते, आपका काम पूरा नहीं होता, यह वो संस्कृती है, जिसमें वो है, हमें इसे आ हुआ उनके जीवन में, अब वो किसी भी कीमत पर उसका मूल्य वसूल ना चाहती है, तो वो कोशिश करती है, तो वो शिव से वरदान मांगती है, सवाल है कि शिव उनकी मदद क्यों करते है, क्या सवाल यही है, हाँ? शिव ऐसे ही है, क्योंकि आप जानते हैं उनके साथ एक बार रावण, आपने रावण के बारे में सुना है, रावण शिव के पास आया और उनकी पूजा की और गुणगान किया, तो वो उससे प्रसन हुए और बोले तुम जो चाहो मांग लो, मैं तुम्हें दे दूँगा, और वो आदमी कहता है, मुझे आपकी पतनी चाहिए शिव ऐसे ही मूड में थे, वो बोले ठीक है, उन्हें ले जाओ, पारवती पास ही मांसरोवर में नहा रही थी, और ये आदमी पारवती को खोजने लगा, उन्हें घर ले जाने के लिए, फिर किसी ने जाकर पारवती से कहा, शिव ने इजाज़त दे दी है, कि ये आदमी जो दक्षिन में कहीं से आया है वो आपको लेकर जा सकता है वो कहती है क्या उनका दिमाग खराब हो गया है तो पारवती ने एक मेंधक लिया और इस मेंधक को एक सुन्दर स्त्री में बदल दिया फिर उसे मांसरोवर के पास ही एक जील में छोड़ दिया जिससे आज राक्षस ताल कहा जाता है तो रावर सीधा राक्षस ताल गया और इस युवास्त्री को देखा उसने सोचा कि वही पारवती है वो उसे लेकर घर चला गया फिर उसे एहसास हुआ कि वो मेंधक से बनाई गई है लेकिन वो मंदोदरी थी इसलिए उसे मंदोदरी कहा जाता है जो मेंधक से बनाई गई है लेकिन वो सुंदर और अद्भुच्त्री थी इसलिए वो उसकी रानी बनी और वही रही लेकिन उसकी फिर से किसी की पतनी को हड़पने की इच्छा उसे आयोध्या ले गई है आप जानते हैं आप वो सारी मुसीबत जानते हैं वो दूसरा किस्सा है लेकिन आपको ये समझना चाहिए कि जिसे आप परम शक्ती या ईश्वर कह रहे हैं वो भेदभाव नहीं कर सकता है ना हलो अगर भगवान कहें जो भी भगवान है अगर वो कहते हैं मैं इन लोगों की जिम्मेदारी लेता हूँ और उन लोगों की नहीं तो उन्हें बरखास्त कर दिया जाएगा या नहीं हलो बरखास्त करेंगे या नहीं क्योंकि मूल रूप से ये एक response है एक असीमित response जब कोई चीज हर किसी को रिस्पॉंस देती है अगर उनकी चीज सही है फिर हम कहते हैं कि ये इश्वर है अगर वो सिर्फ मुझे जवाब देती है आपको नहीं तो ये इश्वर नहीं ये मेरी पार्टी है है ना हलो तो जब रावण ने एक महान भक्त की तरह उनकी आराधना की तो वो बोले जो चाहे मांग लो मगर उस आदमी में सभ्यता होनी चाहिए थी लेकिन उसमें ऐसा कुछ नहीं था उसने कहा मुझे आपकी पतनी चाहिए वो कहते हैं ठीक है उन्हें ले जाओ तो उस संदर्भ में वो शिव के सामने जलती है और वो एक के बाद एक तप करती है खुद को कठोर मुश्किलों में डालती है और कहती है मैं बस इस आदमी को मारना चाहती हूँ मुझे वो शक्ती दीजिए वो कहते हैं ठीक है ले लो लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो आपको खुशाली की और ले जाएगा एक आदमी गाड़ी चला रहा था मेक्सिको में और गैस खत्म हो गई फिर वो पैदल चलने लगा वहां उसने एक मठ देखा जहां भिक्षू बहुत कम साधनों में गुजारा कर रहे थे वो बोला मेरी कार में गैस खत्म हो गई है कुछ कीजिए तो भिक्षू ने कहा देखिये हमारे पास यहां कुछ और नहीं है हमारे पास कार नहीं है गैस नहीं है लेकिन मैं आपको खचर दे सकता हूँ आप खचर पर बैठकर अगले शहर चले जाईए फिर वहां गैस लेकर वापस आ जाईए बस बात इतनी है कि हमने खचरों को इस तरह सिखा रखा है कि आप उस पर बैठें तो आपको उसे मारना नहीं है वो सब नहीं करना आपको सिर्फ कहना है प्रभू की कृपा है वो च चलता रहा चलता रहा पूरे दिन सफर किया फिर उसने देखा कि खचर सीधा एक खड़ी चटान की तरफ जा रहा था वो उसे रोकना चाहता था उसने ये वो सब किया लेकिन वो मंत्र भूल गया उसने सारी कोशिश कर ली लेकिन खचर सीधा चटान के सिरे की तरफ जा रह था वो ठीक वहाँ पहुंचा अगला कदम उठाने ही वाला था कि उसे याद आया और उसने बोला आमीन वो रुख गया उसने नीचे देखा 2000 फीट नीचे ये भगवान प्रभू की कृपा है ऐसा होता है ना